जो हमारे हिंदु भाईयों का सबर है वो काबिले तारीफ है क्योंकि जब से हम आयोध्या गए हैं हमने देखा है टेंट के अंदर रामलला विराजमान है कितनी तकलीफ होती है संगीनों के साहे में एक भगवान को एक अवतार को एक इमाम हिंद को एक किस चीज में रहना चाप बैठे शाहिन परवेज के बयान पर इसकदर हंगामा मचा कि उन्हें मंच से हटना पड़ा राम मंदिर निर्मान के लिए मुस्लिम समाज का समर्थन बटाने के लिए राश्ट्रिय मुस्लिम मंच ने ये आयोजन किया था बैठक में आये मुसल्मानों ने बैनर कोश सजार जो नवी रसूल से पहले हुए हैं उन में से राम रूपी नवी का जनमस्थान हैं देश 72 साल में ये भी लिखेगा इस देश के मुसल्मानों ने ऐसी कुछ समस्य हैं जो हिंदुस्तान के विकास में कैंसरस थी उनके समाधान में एक महत्वपुर्ण भूमी का निभ पिके राजे सबसांसत सुप्रमन्यम स्वामी ने तो एक कदम आगे बढ़ कर यहां तक कह दिया कि मुसल्मानों ने देश में 40,000 मंदिर तोड़े अगर वो अयोध्याकाशी और मतुरा छोड़ दें तो बाकी मंदिरों के लिए हम उन्हें माफ कर देंगे यहां कानुन बनाए यहां नरसिंगा राव ने जो वहां की जमीन अधिक्रइद कर ली थी और राम जन्मुनियास को जमीन दे दी जाए एनक एन प्रकारेणा अयुद्ध्या में प्रभू शीराम के मंदिर का निर्मान होना चाहिए मेरा मानना है कि 2019 के इलेक्षन के प्रारम होने से पहले अयुद्ध्या में भगवान स्री राम का भव युद्धिव मंदिर का निर्मान होना चालीस अजार मंदिरों को चोड़ा है तीन अजार को में मैं तो कहता हूँ मुद्धानों को कि बगवान कुष्ण की आधिर्शक की तीन को छोड़ दो बाती हम आपकर रहें अयोद्या की राम मंदिर मद्धुरा की कुष्णा मंदिर और बारानसी के काशी निश्युदात मंदिर काम खतम थोड़ी है अभी तो 19 में आना है हम लोगों और 19 में रहेंगे जैसे अब है ऐसे 19 में विजय होगी और बहुत अच्छी होगी ऐसे परदान मंत्री जीवन में दुबारा नहीं मिलेंगे इतने अमांदार और इतने कर्मट तिल पे हात रख के बताओ तिल पे नहीं इसे परदान मंत्री पुने दुबारा नहीं आएंगे हम बहुत बड़ा मोका खो देगे मुसलमानों को यह सोचना चाहिए जितनी भी योजनाय चल लिए इसा हर्देप परिवर्तन कैसे हो गया आपका कौन सी वो बात है जो प्रदान मंत्री मोदी गया आपको अच्छी लग गई देखिए प्रदान मंत्री मोदी जी की यह बात सबसे बैठ रही कि सबका साथ और सबका विकास इन्होंने सबका साथ दिया और सबका विकास हुआ जितनी भी परदान मंत्री जी की हमारी उत्तरप्रदेश सरकार योगी जी की योजनाएं चल रही हैं सब योजनाएं मुसलमान को 70% लाब मिल रहा है आपको क्या फायदा हुआ मुझे ये फादा हुआ कि मुझे एक राष्टे हित्मे कारिय करने का सोभाग्या प्राप्त हुआ और उनकी बानी से मैं हिदे से कसम खाता हूँ कि अटल ब्यारी वाजपरी जैसे हमारे लीडर और हमारे प्रदान मंत्री जैसे लीडर हमारे मुख्वे मंत्री योग्या दित्त नास देसलीड यहाँ जीवन में पैदा नहीं होगे जाना बसता है कि देश में रहना है तो वंदे मातरम कहना है भगवा भगवा होगा तब जहन में क्या आता है अब देखिए यह हमारा जंडा है ठीक है यह हमारा भगवय रंग है यह हमारे देश का प्रतीक है यह हमारा हरा रंग है यह मुसलमान का रंग है तो इस जंडे से ही आप समझ जाएंगे कि हिंदू-मुसलमान की एकता का जंडा है तो अब तस्वीर 2019 की है एक तरफ तो राहूल गांदी है तमाम विपक्ष है दूसरी तरफ प्रधानमंतरी मूदी है वो तस्वीर आपको कैसी नज़र आ रही है क्योंकि आपने शुरुआत जंडा खोलने से की थी तो क्या जंडा इसी तरह से लहरेगा 2019 में भी कमी आईगी जीवन के साथ रहेगा ये अमारा राष्ट्य तिरंगा धवज दो है वो हमारे सब के लिए हिंदुस्तान के लिए हर मनुष्य के लिए है और ये हमारा राष्ट्य जंडाई है ये बीज़े पिशासन जब आया था तब ये बात हुरी थी कि एक डर का महौल मुस्लिमों में पैदा होगा क्या वाकी ऐसा था और अब क्या खतम हुआ है नहीं ऐसा नहीं था देखो जैसे दूसरी पार्ट यह आप यह सोचिए कि एक व्यक्ति के पीछे 19 लोग इकटे हो गए तो कई तो काम होई रहा होगा यह तो आपको सोचना चाहि कि एक अच्छे व्यक्ति के लिए 19 गुंडे कट्टे होका है और उनके निकालने के उसमें लगे हुए तो यह तो राष्टे इत्में नहीं है यह तो भष्टाचारी को मुक्त करने के लिए हमारे प्रदान मंत्र जी आये हैं और वो भष्टाचार मुक्त करके रहेंगे और होके रहेगा और विकास जो हो रहा है आज हिंदू मुस्लिम सीख इसाई सब आपसका जो विकास हो रहा है उससे बड़ा विकास हो नहीं सकता चाहिए कोई भी पार्टी आजए मैं तो यह कहूंगा अपने भाईयों से मुसल्मानों से सबसे कि दिल और जान से साथ दे मंदर्सा जी आउल कुरान उस मंदर्से में साड़े तीन सो बच्चे हैं दस गाउं से बच्चे आते हैं 50% हिंदू जी जो हाई-टेक मदर्सा करने की बात कर रहे हैं लगातार चल रही आगे आप उससे सहमत हैं अरे मैं तो उससे पूरा सहमत हूं योगी जी तो हमारे परदेश में इस वक्त चुनोतियां खिलेश मयावती का गटबंदन बिल्कूल चुनोतियां उनके लिए दारासाही होंगे 100% दारासाही होंगे हमारी वीजह होगी हमारी भारतिय जनता पार्टी का पर्चम लहराएगा और राष्टे का एक नया निर्मान होगा वाकई